नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। मामला है अवार्ड वापसी को लेकर, जो कि पिछले कुछ समय से लगातार एक सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करने का जरिया बनता जा रहा है और एक संसदीय समिति की सिफारिश आई है कि इस पर रोक लगाई जाए। क्या है पूरा मामला, क्या होता है अवार्ड वापसी, शुरुआत इसकी किस प्रकार से हुई थी, संसदीय समिति का क्या कहना है, सभी मामलों पर विस्तारपूर्वक चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। आप बिल्कुल एक लेटेस्ट न्यूज़ देखते हैं। Manipur sports persons vow to return medals if peace not restored soon. अब जो है मणिपुर के स्पोर्ट्स पर्सन हैं, जैसे कि चाहे मीराबाई चानू हैं और अन्य जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं, उनके द्वारा कहा गया है कि यदि मणिपुर राज्य के अंदर शांति बहाली नहीं होती है तो वो अवार्ड जितने भी जितने भी उन्हें मिले हैं वो वापस कर देंगे। इससे पहले एक मामला सामने आया था, जो हमारे पहलवान हैं जो सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, वो भी गंगा के अंदर अपने पदक बहाने गए थे, लेकिन किसान यूनियन के नेताओं ने उनको जाकर रोक लिया था। तो ये जो मामला है, इसी के चलते आप ये न्यूज़ देखते हैं, अवार्ड वापसी इनएप्रोप्रिएट। एक पार्लियामेंट्री पैनल या कहें कि parliament की जो committee है उसके द्वारा कहना है कि ये पूरी तरह से इनएप्रोप्रिएट यानी कि गलत है। Ask them to sign consent letter first. Award देने से पहले जो भी awardee व्यक्ति है उससे एक कंसेंट लेटर पर साइन कराया जाए कि आपके द्वारा जो अवार्ड रिसीव किया जा रहा है किसी भी परिस्थिति में आप उसको वापस नहीं करेंगे। क्या है पूरा मामला, हालांकि हम इसको समझेंगे। ऑपरेशन अवार्ड वापसी and the truth, check all details. अब क्या है अवार्ड वापसी, इसके पीछे सच्चाई क्या है, इसको जानेंगे। सरकार को अवार्ड लौटाने का मुद्दा पिछले कुछ सालों से मीडिया की सुर्खियों में रहा है। हाल ही में मणिपुर के टॉप एथलीट्स ने अवार्ड वापसी की धमकी दी है। उनका कहना है कि अगर मणिपुर में भड़की हिंसा जल्द शांत नहीं हुई तो अवार्ड वापस करना शुरू करेंगे। वहीं बृजभूषण के मामले में देखा गया था कि गंगा के अंदर पदक बहाने गए थे। इस तरह की घटनाएं भविष्य में ना हो, इसीलिए ये सिफारिश की गई है। शर्त पर मिलेगा सम्मान। क्या है शर्त? कि पहले ही एक कंसेंट लेटर पर साइन करा लिया जाए कि इसका राजनीतिकरण नहीं होगा। इस तरह की घटनाएं भविष्य में ना हो, इसको संसदीय समिति ने एक खास पहल की है। अब अवार्ड देने से पहले प्राप्तकर्ता ने प्राप्तकर्ता से अंडरटेकिंग फॉर्म भरवाने की सिफारिश की गई है। committee ने अवार्ड वापसी के मुद्दे को देश का अपमान बताया है। असल में कहा गया है कि पूरा देश मिलकर आपके किसी विशेष कार्य के लिए आपको जब सम्मानित करता है तो उसको वापस करने में पूरे देश का आप अपमान कर रहे हैं। अब इससे बहुत सारे लोगों के मन में एक प्रश्न और खड़ा हो सकता है कि क्या सरकार अपने खिलाफ विरोध का जो तरीका है उसको रोकना चाहती है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस मामले को किस तरह से देखते हैं। कमेंट के माध्यम से अपनी राय ज़रूर रखें, क्या वाकई में ये व्यक्ति की आज़ादी का हनन है या फिर देश के प्रति लोग जो हैं वो अपमान करते हैं अवार्ड वापसी को लेकर। अब संसदीय समिति ने जो सिफारिश की है तो थोड़ा समझ लेते हैं कि ये संसदीय समितियाँ होती क्या हैं। मुख्य रूप से संसद दो काम होते हैं। संसद के पहला काम है कानून बनाना, जो कि इसका मुख्य काम होता है कानून बनाना, और दूसरा काम होता है सरकार की कार्यात्मक शाखा का देख रेख करना। सरकार जो काम कर रही है उसके ऊपर देख रेख करना भी संसद का ही काम है। संसद के अंदर इन्हीं कामों को बेहतर तरीके से पूरा करने के लिए संसदीय समितियों को एक माध्यम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। संसद के अंदर समितियां बनी होती हैं जिसके अंदर लोकसभा और राज्यसभा दोनों के ही मेंबर होते हैं और सरकार के कार्यों को आगे कराने के लिए और उस पर नज़र रखने के लिए इन समितियों का गठन किया जाता है। संसदीय स्थायी समितियों में छोटे-छोटे समूह होते हैं। ये समूह अलग-अलग दलों के सांसदों के होते हैं। इन ग्रुप में शामिल होने वाले सांसदों को उनकी व्यक्तिगत रुचि और विशेषता के आधार पर बांटा जाता है ताकि वे किसी भी विषय पर विचार विमर्श कर सकें। भारतीय संसद प्रणाली की ज़्यादातर नियम व प्रथाएं जो हैं वो ब्रिटिश संसद से ली हुई हैं और संसदीय समिति बनाने का जो विचार है वो भी ब्रिटिश की संसद से ही लिया गया है। विश्व की पहली संसदीय समिति का गठन 1571 में ब्रिटेन में ही हुआ था। वहीं अप्रैल 1950 में हमारे देश में भारत की पहली लोक लेखा समिति का गठन किया गया था। ये थोड़ा सा इतिहास था। काम क्या होता है हम जान चुके हैं। थोड़ा सा जो सरकार की काम है उन पर निगरानी रखना प्लस सरकार की सहायता करना। अब ये जो समिति है इसका क्या स्ट्रक्चर है, तो ये जो committee है जिसने अवार्ड वापसी को लेकर बात कही है, अपनी सिफारिश दी है, उसमें कहा गया है कि इस committee में लोकसभा के 21 और राज्यसभा के 10 मेंबर शामिल हैं। कुल 31 मेंबर इसके अंदर होते हैं। संस्कृति मंत्रालय से जुड़ी संसद की इस स्टैंडिंग committee के अध्यक्ष राज्यसभा सांसद व वाईएसआर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वी विजय साई रेड्डी हैं। ये था इस समिति के बारे में। अवार्ड का राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए, ये कहा गया है समिति के द्वारा। parliamentary committee ने साल 2015 में कर्नाटक के प्रख्यात लेखक कलबुर्गी के मर्डर के बाद अवार्ड वापसी मामले का जिक्र भी किया है। अब कलबुर्गी मामला क्या है इसको भी हम समझेंगे। उन, उसने कहा कि भारत लोकतांत्रिक देश है, हमारा संविधान हर नागरिक को भाषण और अभिव्यक्ति की आज़ादी देता है। संविधान प्रोटेस्ट की भी आज़ादी देता है, लेकिन पुरस्कार लौटाना विरोध का एक तरीका बन रहा है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। committee ने कहा कि कोई भी संगठन किसी को सम्मान के तौर पर अवार्ड देता है, इसलिए इसका राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए। कई बार देखा गया है कि लोग सरकार से सहमत नहीं होते तो अवार्ड वापस करने की बात करने लगते हैं। इसी वजह से विजेताओं से अंडरटेकिंग फॉर्म भरवाना चाहिए ताकि कोई राजनीतिक कारण से इसे वापस ना कर पाए। committee की दो बातें, किसी भी संगठन की तरफ से दिए जाने वाले पुरस्कार जो है कलाकार का सम्मान करते हैं और इसमें राजनीति के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। जब भी कोई पुरस्कार दिया जाए तो प्राप्तकर्ता की सहमति ली जानी चाहिए, जिससे कि वो इसको राजनीतिक कारणों से वापस नहीं करेगा। अब कब से पुरस्कार वापसी चलन में ये आया था?
तो पुरस्कार वापसी का सबसे अहम मामला उदय प्रकाश, नयनतारा सहगल और अशोक वाजपेयी के नेतृत्व में 33 पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं का है, जिन्होंने 2015 में कलबुर्गी हत्या मामले के बाद अपने पुरस्कार वापस कर दिए थे। इसके बाद से यह चलन में आ गया है। इसका सबसे हालिया उदाहरण यौन उत्पीड़न के आरोपों का सामना कर रहे ब्रजभूषण के खिलाफ ये देखा था हमने कि गंगा में फेंकने की धमकी दी थी। वर्तमान में पद्म पुरस्कारों के लिए यह प्रक्रिया अपनाई जाती है। पुरस्कारों की घोषणा प्रस्तावित पुरस्कार विजेताओं से सहमति लेने के बाद की जाती है। हालांकि सूची में शामिल कई लोगों ने सूची सार्वजनिक होने के बाद सम्मान स्वीकार करने से इनकार भी कर दिया था। अब कलबुर्गी मामला क्या था तो इसको हम देखते हैं। हम्पी यूनिवर्सिटी के कर्नाटक के अंदर पूर्व वाइस चांसलर और कन्नड़ के जाने माने विद्वान एम एम कलबुर्गी की उनके घर में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। लिंगायत साहित्य और बसव दर्शन पर किए गए काम के कारण उन्हें कट्टरपंथी हिंदुओं की काफ़ी आलोचना झेलनी पड़ी थी। पुलिस के अनुसार सुबह करीब 8:40 बजे दो लोग 77 वर्षीय कलबुर्गी के घर पहुंचे और दरवाज़ा खटखटाया। जैसे ही कलबुर्गी ने दरवाज़ा खोला, हमलावरों ने उनके माथे और सीने पर गोलियां दाग दी। साहित्यिक काम के लिए बन, बना लिए थे इन्होंने अपने कई विरोधी। कलबुर्गी प्रगतिवादी सोच के माने जाते थे। हालांकि उनकी मूर्ति पूजा विरोध और राज्य के गान को बेहतर करने का सुझाव बहुत से लोगों को रास नहीं आया था। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल जैसे कट्टरवादी युवा जो हिंदू संगठन हैं, इन्होंने कलबुर्गी के विचारों को अपमानजनक और धर्मद्रोही करार दिया था। वचन पर किए गए अपने साहित्य काम के कारण वह राज्य के बहुसंख्यक लिंगायत समुदाय के भी निशाने पर थे। हालांकि कलबुर्गी को इन सबसे कभी फर्क नहीं पड़ा। केंद्र और राज्य के sahitya akadami पुरस्कार समेत उन्हें कई सारे पुरस्कार हासिल हुए थे। जब इनकी हत्या हुई तो इनके समर्थन में या कहें कि सरकार के विरोध में तमाम लोग आते हैं और अवार्ड वापसी की जाती है पूरी मीडिया के सामने। अब इसी के बाद जो है एक बहुत बड़ा खुलासा जो है वो किया जाता है sahitya akadami के जो पुराने चीफ हैं उनके द्वारा। हैव एविडेंस, ये कहते हैं कि इनके पास सबूत हैं टू शो, इन ये दिखा सकते हैं सबूत, ये दिखा सकते हैं कि अवार्ड वापसी जो थी वॉज पॉलिटिकली मोटिवेटेड, कि जो अवार्ड वापसी की गई थी 2015 के अंदर ये पूरी तरह से पॉलिटिकली मोटिवेटेड थी। सिर्फ चुनावों के अंदर राजनीतिक समीकरण को बदलने के लिए ये अवार्ड वापस किए गए थे। ये काफ़ी एक बड़ा खुलासा है sahitya akadami के जो पूर्व चीफ हैं उनके द्वारा। sahitya akadami के पूर्व अध्यक्ष विश्वनाथ प्रसाद तिवारी ने साल 2015 में लेखकों, शायरों और वरिष्ठ साहित्यकारों द्वारा सम्मान की वापस किए जाने पर बड़ा खुलासा किया। उन्होंने कहा कि 2015 में जो अवार्ड वापस किए थे वो पूरी तरह से राजनीति से प्रेरित मामला था। आगे उन्होंने कहा, इनके पास इस बात के सबूत हैं कि ये अभियान खुद से शुरू नहीं हुआ था, बल्कि एक योजना के तहत शुरू किया गया था और एक, इसका मकसद सरकार को बदनाम करना और प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ देश भर में माहौल बनाना था। विश्वनाथ प्रसाद तिवारी ने एक लेख में इन बातों का जिक्र किया है। साल 2015 में देश में करीब 50 से ज़्यादा लेखकों और शायरों ने देश देश में कथित असहिष्णुता के बढ़ते माहौल का हवाला देते हुए अपने सम्मान सरकार को लौटा दिए थे। यदि आपको वो दौर याद हो तो इंटॉलरेंस या फिर असहिष्णुता जो वर्ड है वर्ड है वो काफ़ी प्रयोग में किया गया था और ये खुलासा जो किया गया था 2018 के अंदर इनके द्वारा किया गया था। तिवारी आगे भी कहते हैं, इस पूरे अभियान के पीछे लेखक और कवि अशोक वाजपेयी का दिमाग था और उन्होंने ही 50 से ज़्यादा साहित्यकारों से पुरस्कार वापस कराए थे। पुरस्कार वापसी का मकसद सिर्फ और सिर्फ बिहार विधानसभा चुनाव से पहले मोदी सरकार को बदनाम करना था और इसका फायदा हुआ। बीजेपी बिहार के अंदर चुनाव हार गई थी। तिवारी ने अवार्ड वापसी अभियान को लेकर एक बड़ा लेख लिखा था जिसमें उन्होंने कई खुलासे किए हैं। उन्होंने अपने लेख में कहा, मेरे पास सबूत है कि अवार्ड वापसी देश के पाँच लेखकों के दिमाग की उपज थी जिसे योजना बनाकर शुरू किया गया था। इसमें से कुछ तो पीएम मोदी के सत्ता में आने से पहले ही उनके खिलाफ माहौल बना रहे थे, क्योंकि मोदी लहर से साफ हो गया था कि अगला देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनने जा रहे हैं। 2015 में बिहार में भाजपा की हार पर भी इन्होंने जश्न मनाया था। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन अवार्ड वापसी को लेकर जो है वो आपके समझ में आया हो। अब आपकी क्या राय है उसको आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताएं और चैनल पर अगर पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।